Hello students, welcome to my YouTube channel. आप सब जान ही गए होंगे कि cgvyapam अब अपना एंट्रेंस एग्ज़ाम करवाएगी। तो हम यहाँ पे आपको cgvyapam के एक एग्ज़ाम जिसको हम cgppt कहते हैं, पीपीटी यानी कि polytechnic test, pre polytechnic test, PPT यानी कि पॉलीटेक्निक कोर्सेज और जो कि डिप्लोमा इंजीनियरिंग जिसे हम कहते हैं में एडमिशन लेने के लिए ये एंट्रेंस टेस्ट होता है। पॉलीटेक्निक कॉलेजेस की डिटेल्स भी आपको हमारे यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट में मिलेगी। आप छत्तीसगढ़ में जितने भी कॉलेजेस हैं पॉलीटेक्निक के, सारे कॉलेजेस में कितनी सीट है, कौन सा कोर्स है, क्या फीस है, स्ट्रक्चर है, ये प्लेलिस्ट में ऑलरेडी बना हुआ है। आप चाहें तो उसे प्लेलिस्ट में जाके खोज सकते हैं। प्लेलिस्ट का नाम होगा C G P T, C G P T, C G P A T, इस तरीके से नाम होगा। उसी में सारे कॉलेजेस के, पॉलीटेक्निक के, इंजीनियरिंग के कौन-कौन से कोर्सेज है, कितनी सीटें हैं, फीस स्ट्रक्चर क्या है, हॉस्टल फीस क्या है, सब डिटेल्स उसमें बताया गया है पहले से। अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं थोड़ा पीपीटी एग्ज़ाम के डिटेल के बारे में। देखिए, ये एग्ज़ाम जो है ऑफलाइन मोड पे होता है, इंग्लिश और हिंदी दोनों में पेपर आपका आता है। और अगर आप क्लास टेंथ पास हैं तो क्लास टेंथ पास स्टूडेंट्स इसको दे सकते हैं। अब इसमें क्वेश्चन फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स के आते हैं, पचास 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 आते हैं। टोटल 150 मार्क्स का पेपर होता है जिसमें मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आते हैं और 150 क्वेश्चन यानी कि एक क्वेश्चन एक मार्क्स का होता है और इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। ये पेपर का पैटर्न है जो कि आपको समझ में आ गया होगा। पेपर का जो फॉर्म है, मतलब इसको पीपीटी का जो फॉर्म है वो जब भी आएगा हम आपको उसका अपडेट करेंगे। पहले हम यहाँ पे सिलेबस की जो है वो बात कर लेते हैं। देखिए, ये सिलेबस जो है, ये सिलेबस जो है वो 2020 का है और यही सेम सिलेबस आपका जो है इस साल भी रहेगा। तो देखिए, आपने क्लास टेंथ तक साइंस करके पढ़ा होगा, उसी के अंदर आपका बाइफर्गेट होता है फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी, या जो भी आपके सब्जेक्ट्स आपने पढ़े होंगे, और मैथमेटिक्स अलग से रहता है। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे साइंस करके है, ये देखिए यहाँ पर आप इसको पॉज करिए वीडियो को और इसका सिलेबस डिटेल में देख लीजिए। ये देखिए यहाँ पर आपका दिया हुआ है, ये देखिए यहाँ तक आपका फिजिक्स है, यूनिट नंबर वन टू थ्री आपका फिजिक्स है। फिर यहाँ पर आपका यूनिट फोर और फाइव जो है केमिस्ट्री है और एक जो है आपका आवर एनवायरनमेंट से रिलेटेड है, जिसको आप केमिस्ट्री में भी इंक्लूड कर सकते हैं इस टॉपिक को। तो ये आप देख सकते हैं। फिर इसके बाद ये आ गया आपका मैथमेटिक्स। मैथमेटिक्स में ये सिलेबस आपके दिए हुए हैं, ज्योमेट्री, मेंसुरेशन, स्टैटिक्स, कंप्यूटर भी आता है, थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत ही आता है जो यहाँ पे दिया हुआ है। तो ये आप सिलेबस को हिंदी में भी यहाँ पे देख सकते हैं, ये सिलेबस यहाँ पे आपको हिंदी में भी नज़र आ रहा होगा, ये आप देख सकते हैं सिलेबस यहाँ पर।
ये देखिए, ये सिलेबस यहाँ हिंदी में भी आपको मिल रहा है, इंग्लिश में भी आपको दिख रहा है। तो देखिए, ये जो सिलेबस है ये क्लास टेंथ का ही सिलेबस है। अगर आप इसे खोल के देखेंगे तो, क्योंकि ये जो एग्ज़ाम है क्लास टेंथ पास स्टूडेंट देते हैं, तो इसमें क्लास इलेवन और ट्वेल्व का जो पोर्शन है वो आना संभव ही नहीं है। क्लास टेंथ तक आपने जो पढ़ा है साइंस और मैथ्स, वही इसमें आता है। तो ये जो है पॉलिटेक्निक का सिलेबस है, जो कि पीपीटी एग्ज़ाम्स में इससे ही क्वेश्चंस आएंगे। अब सवाल उठता है कि आपको तैयारी कैसी करनी चाहिए। देखिए, आप क्लास टेंथ पढ़े होंगे, आपके पास क्लास टेंथ की साइंस और मैथमेटिक्स की बुक होगी, और अगर नहीं है तो मैं आपको बताना चाहूँगी कि C G S C R T का जो वेबसाइट है वहाँ से जाके बुक्स डाउनलोड कर सकते हैं। बुक कैसे डाउनलोड करना है इससे रिलेटेड भी हमारे यूट्यूब चैनल में वीडियोस बने हुए हैं। आप साइंस और मैथमेटिक्स की बुक लीजिए और उससे पढ़िए, क्योंकि उससे डायरेक्ट क्वेश्चन जो है कभी-कभी cgvyapam जो है उठा लेती है और डायरेक्ट क्वेश्चन उससे देती है। एक बात और कि आप प्रीवियस ईयर के जो पेपर्स हैं उसको भी देख सकते हैं रेफरेंस के तौर पर। अब आपको 2020 का तो पेपर हुआ ही नहीं था तो नहीं मिलेगा मार्केट में। 2019 का जो पेपर हुआ था आप उसे परचेस कर सकते हैं प्रीवियस ईयर का पेपर, और उसे प्रैक्टिस कर सकते हैं। देखिए, ये जो एग्ज़ाम्स होते हैं इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है, तो आपके लिए स्कोर करना काफ़ी अच्छा होता है। तो आप इसे पढ़िए, पढ़ने में इसका जो टॉपिक है अगर आपको सिर्फ रिवीजन ही करने की ज़रूरत पड़ेगी तो आप अभी एग्ज़ाम होते तक आप इसकी तैयारी कर सकते हैं। अभी मान के चलिए आपके पास अप्रॉक्स जो है जुलाई का थोड़ा सा दिन बचा है और अगस्त का पूरा महीना बचा हुआ है, तो आप बुक से भी पढ़ सकते हैं। आप कोई जाके अलग से बुक परचेज मत करिए, क्योंकि आप मार्केट में अगर बुक परचेज करने जाएंगे तो बहुत मोटी-मोटी बुक्स होंगी जिसको आप कवर अप नहीं कर पाएंगे। तो आप जो कि सीजी बोर्ड की जो बुक है उसी को उठाइए और उसकी तैयारी करिए, क्योंकि उसी से क्वेश्चन कई बार cgvyapam डायरेक्ट फ्रेम करते हैं। तो मैं उम्मीद करती हूँ इस वीडियो में मैंने जो भी बताया आप लोग के लिए हेल्पफुल होगा और आपको समझ आया होगा। तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें। अगर आप इस चैनल में नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें इस वीडियोज़ के लिए। Thank you so much for watching.